गुरुजी राधे राधे। गुरुजी मैं सुल्तानपुर से आई हूँ। मेरा प्रश्न यह है कि मेरे पति देव से मुझसे बहुत लड़ाई झगड़े होते रहते हैं घर पे।
कहाँ है पति?
ये बैठे हैं सामने।
काहे पति आओ,
गुरुजी राधे राधे।
काहे लड़ते हो पत्नी से?
ये हमसे उल्टा सीधा बात करती हैं गुरुजी। इसी ये उल्टा सीधा जैसे हम कमाने जाते हैं तो उल्टा सीधा घर में को, को, कोई बात विवाद करती हैं तो हमको आते हैं तो गुस्सा लगता है तो इसे बोले बोलते हैं हम।
कैसी उल्टा सीधा? तो घर में किससे उल्टा बोलती हैं?
ये हम रहते नहीं हैं घर पे, सारा दिन काम करने जाते हैं, वही पाँच बजे आते हैं।
तो ये घर में किससे उल्टा बोलती हैं? दीवारों से बोलती हैं कि कोई सास से बोलती हैं? सस
नहीं गंदगी के करती हैं तो हम इसीलिए बोलते हैं इनको सर।
तो किससे बोलती हैं घर में? आपके बाद कौन रहता? घर में कौन कौन है आपके?
कोई नहीं है।
तो दीवारों से बोलती हैं ये? किससे बोलती हैं बताओ? आपसे बोलती हैं कि पड़ोसी से बोलती हैं कि दीवारों से बोलती हैं, किससे?
ये बोलती हैं जो है हमको पता लगता है जो है पड़ोसी से,
तो किससे बोलती हैं ये?
हमको पता नहीं लगता है ये बात को।
तो बिना पता लगाए कैसे बोलते हो कि ये बोलती है?
ये हमारा कहना सुनना मानती नहीं है, इसलिए हम क्या बोलते हैं इनको, हम हमको मारती हैं,
ये ये आपको मारती हैं?
कुचरी से मानती मारती हैं। हाँ ये
काहे पत्नी महारानी काहे मारती हो?
जी मेरे को शक करते हैं, कहते हैं तुम गलत हो, तुम पराये पुरुष के साथ गलत काम करती हो, जो कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं करती हूँ। जब ये सब कहते हैं तो मोरे मुझे बुरा लगता है।
तो काहे से मारती हो?
मारती नहीं हूँ गुरुजी।
कुचरी से मारती हैं गुरुजी, कुचरी से मारती हैं, लोढ़ा से मारती हैं, इतना इनकी आदत खराब है।
काहे से? तो तुम अपनी पत्नी को काहे तुम शक करते हो और संदेह रखते हो? तुम्हारी पत्नी अच्छी है, तुम्हारी
गुरुजी जो नहीं कहना चाहिए, इतनी गंदी गंदी गाली देते हैं, बाहर से आते हैं बस गाली देना शुरू कर देते हैं,
काहे? सुनो पतिदेव,
तुरंत
हमेशा गाली देना है।
बात कराओ, सुनो, तुम किसी के चरित्र पर लांछन लगाओगे बेवजह तो तुम्हें तो मार पड़ेगी।
जी जी
ठीक मारती है, तुम इसी लायक हो। गाली काहे देते हो पत्नी को?
गुरुजी गाली नहीं देते हैं पहले।
तुम्हारी पत्नी, तुमने आज तक किसी पर पुरुष के साथ, पराये मर्द के साथ अपनी पत्नी को देखा?
गुरुजी जो है नहीं देखे गुरुजी, नहीं।
तुमने अपनी आंखों से देखा? पहले बताओ। तो तुम काहे शक करते हो भैया, काहे संदेह करते हो पत्नी पे? देखे भी नहीं, संदेह फिजूल में ही कर रहे हो। ठीक मारती है, काहे बेलन से मारती है? बेलन से,
लोढ़ा से जी।
लोढ़ा से, हाँ सिल से भी मारना। अब
लो
सुनो, अरे सुनो,
सुना पहले,
अरे हमसे तो हम तो नहीं मार रहे हैं महाराज आपको। सुनो, शराब पीते हो?
नहीं, कुछ नहीं खाते हैं, कुछ नहीं, कुछ नहीं।
मांस खाते हो? सिगरेट, बीड़ी? तुम्हारी पत्नी बहुत अच्छी है, ऐसे शक नहीं करते बेटा, ऐसे में रिश्ते खराब हो जाते हैं। आप कमाते हो, अच्छी बात है। बच्चे हैं आपके?
यह इतना बड़ा बेटा है, ये भी इसको भी बोलते।
हैं
रहते हैं। खड़े हो जाओ।
बच्चों को भी डांटते हो क्यों?
जो कहते हैं गुरुजी अपने मन के करते हैं। एक जाते हैं चेन्नई गए हैं, तीन चार पाँच छः महीना से आए हुए हैं, एक एक पैसा नहीं लेके आए, जो खर्चा रहता है हम हम ही हमको पूरा करना पड़ता है।
नहीं तो आप पिता हो तो आप तो ही करोगे ना।
तो पूरा करना है तो बोल लिया कि जबान फिर लड़ाते हैं तो गुस्सा लगता है।
काहे तुम बाप से जबान लड़ाते हो? बात कराओ, बेटे से बात कराओ।
राधे राधे गुरु जी।
काहे पिता से जबान लड़ाते हो बेटा?
गुरु जी जब ये मम्मी को गलत बोलते हैं तो मैं तो कुछ बोलूँगा ना।
अरे मम्मी पापा के बीच में तुम ना पड़ो, वो दोनों लड़ भिड़ के एक हो जाएंगे। तुम सदा के लिए तुम कह रहे पति पत्नी के बीच में जो बोले लबरा, तो तुम काहे लबरा बन रहे हो?
अरे जी। गुरु जी जब ज़्यादा गलत बोलते हैं तो मैं तो बोलता हूँ ना।
कोई बात नहीं, वो एक हो जाएंगे, मैं समझा रहा हूं उनको, ठीक हो जाएंगे।
जी।
पर तुम अपने बाप का सम्मान करना बेटा, बाप के पांव छूना, सॉरी बोलो, चलो पिताजी को अच्छे से बोलो, पिताजी सॉरी।
जी। सॉरी पापा। सॉरी पिताजी।
आज के बाद कभी ना डांटना, ना कभी बोलना, तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है।
जी जी।
पति पत्नी की लड़ाई हो रही है, होने दो।
जी गुरु
तुम बच्चे, बच्चे हो, तुम्हारा अधिकार नहीं है बोलने का, ठीक है?
जी गुरु
अब सुनो, तुम बात करो, पिताजी से बात कराओ। बेटा जब तुम लड़ोगे आपस में तो तुम्हारी लड़ाई का प्रभाव तो बच्चों में पड़ेगा ना, बताओ ना।
जी। जी। जी।
तो बच्चों में देखो वो क्या कह रहा है कि तुम माँ को गलत बोलते हो। भला कोई बेटा अपनी माँ के बारे में गलत कैसे सुनेगा?
गुरुजी ये कहते हैं, इनको उलकारते हैं कि जो है कि तुम भी बोलते नहीं हो, मारा करो। ये अब ये
नहीं, अब मैं समझाऊंगा, सुनो। आज से आप भी अपने पति पे हाथ नहीं उठाना, बात कराओ।
ठीक है गुरुजी।
पति पे हाथ उठाना बहुत बड़ा पाप है।
नहीं गुरुजी मैं हाथ नहीं, लेकिन जब हाथ कर देते हैं तो मारते हैं, जब गुस्सा लगता तभी मारती हूँ, नहीं तो हाथ नहीं उठाती हूँ।
नहीं, आगे से नहीं मारना,
नहीं मारेंगे गुरुजी,
हाथ जोड़ के प्रार्थना करो, मारना मत।
हाथ हाँ नहीं मारेंगे, माँ कसम खा रहे नहीं मारेंगे, कभी नहीं।
क-, खाओ माँ कसम के नहीं मारोगी, पति को नहीं मारोगी। अब देखो माँ कसम खा गए, बात कराओ,
लेकिन ये भी आज के बाद कभी उल्टा सीधा ना बोले।
ये भी बात करेंगे ना। क्यों? अब ये माँ कसम खा के बोल रही है कि आपको कभी नहीं मारेंगी।
ठीक है गुरुजी,
आप भी माँ कसम खा के बोलो कि आप भी इन पर शक संदेह नहीं करेंगे।
आप शक नहीं करेंगे सर।
आपकी पत्नी अच्छी है, गलत स्त्रियां होती तो वो अलग दिख जाती हैं।
जी।
आज नहीं कल तुम्हारा इतना जवान बेटा है, यदि ये गलत होती तो चलो तुम्हारी नज़रों से बचती, कभी बेटा तो देखता ना, कोई तो देखता।
जी। जी वो ये भी कहते हैं कि हाँ मम्मी कुछ गलत हैं, ये लड़का ये ये बोले ये
कौन कहता? क्या
मैंने कब बोला आपको?
बात कराओ, बात कराओ।
या फिर वही बात करो।
जी गुरु जी।
हाँ, क्या बोला आपने?
मैंने कुछ नहीं बोला गुरु जी, अपने आप बोल रहे हैं।
क्यों? सुनो, बात कराओ। अब कोई बात नहीं, छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी।
जी।
पत्नी गलत नहीं है आपकी, आप भी गलत नहीं हो, लेकिन प्रेम से रहो। अब वो आपको कह रही हैं कि हम कभी नहीं मारेंगे, आप भी पक्का वादा करो कि आप भी कभी संदेह नहीं करोगे। जब तक यदि आपको संदेह है तो अपनी आंखों से देखो ना, तुम काम पे मत जाओ, देख लो कि भाई कभी अचानक आके देख लो।
जी। जी। गुरुजी कहती हैं कि घर रखाते हो,
कोई बात नहीं भाई, घर पे रहोगे तो बच्चों की पढ़ाई कैसे होगी, काम भी तो जरूरी है।
<laughs> नहीं गुरुजी, कमाएंगे नहीं तो खाएंगे क्या, यही तो बात ही है।
बात तो सही है, नहीं कमाओ, पर कभी-कभी दो चार महीने में बीच में एक दिन बीच में आके देख लो, छुट्टी लेके, कि तुम्हें यदि ज़्यादा ही शक है तो देख लो ना।
हाँ ठीक है गुरुजी, पक्का जी, इसीलिए मैंने यहाँ पे आया हूँ मैं गुरुजी जी।
तो पक्का वादा, अब प्रेम से रहोगे ना, आए हो ना, अब देखो अब ये मारेंगे नहीं आपको, और
हमने कहा कि चलो जो है गुरु महाराज के यहाँ और वहाँ दर्शन करेंगे, उसके बाद तो आएंगे गुरुजी।
चलो अब प्रेम से रहना।
जी।
सॉरी बोलो इनको, सॉरी शक्तिमान ऐसे बोलो,
सॉरी
गुरुजी
ए अच्छे से <laughs> बोलो यार, सुनो बोलो इनको सॉरी शक्तिमान।
सॉरी शक्तिमान <laughs>
हाँ ये शक्तिमान तो मारती है, आप भी बोलो सॉरी
जी।
सॉरी
सॉरी। पहले का है, पहले का है ना और ही,
सॉरी।
सॉरी सॉरी जूनियर
अब और ही सॉरी। हाँ, बोलो सॉरी पति देवता,
सॉरी सॉरी पति देवता, नहीं मारेंगे।
अब ना मारेंगे। हाँ हाँ खुश रहो।
इन ठाकुर साहब का नामकरण कर दो।
ठाकुर साहब, अच्छा ये ठाकुर साहब, <laughs> ये जाओ ठाकुर जी, भगवान जी का नाम करना आओ, अभी रखेंगे अंदर मिलना।
हाँ ये लिए हैं।
अच्छा है, आप दोनों के दर्शन करके हम धन्य हो गए। <laughs> सुनो, अब यदि तुम सकबक करे तो पिटोगे ऐसी सिलबट्टे से।
राधे।